So hey guys, welcome back to this channel. तो आज की इस वीडियो में हमारे सामने खड़ी हुई है ऑल न्यू toyota hyryder का जी हाइब्रिड वाला वेरिएंट। यस गाइस, इसका एक्स शोरूम प्राइस स्टार्ट होता है 17.49 लाख रुपीस से एंड ये इसका सेकंड टॉप वेरिएंट है। साइड में ये दोनों ही कार्स टॉप वाले वेरिएंट है जो कि है वी हाइब्रिड, जिनके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो कर रखी है, तो आप उन्हें चेकआउट कर सकते हैं। एंड अगर बात की जाए दोनों ही कार्स में डेढ़ लाख का डिफरेंस आता है लगभग। टॉप मॉडल का प्राइस जाता है eighteen point nine nine lakh rupees तक। तो दोनों ही कार्स में आज अपन डिफरेंस भी देख रहे होंगे कि हमें क्या कुछ नया देखने को मिल जाता है इस toyota hyryder के सेकंड टॉप वेरिएंट में एंड क्या हमें नहीं देखने को मिलता है। तो आज की इस वीडियो में आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाने वाले हैं। गाइस, अगर आप में से कोई भी भोपाल के आसपास के रीजन का है एंड अगर आपको toyota का कोई भी प्रोडक्ट परचेस करना है तो आप Rajpal Toyota विजिट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में सारी डिटेल्स दी रखी हैं। एंड गाइस, अगर आगे से स्टार्ट करें तो कुछ ऐसे आपको एलईडी रनिंग डीआरएल्स देखने को मिल रही होंगे जो कि ऐसे इंडिकेटर भी एक्ट करेंगे। यहाँ पर एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स भी देखने को मिल जाएंगे, कोई भी फॉग लैम्प्स की पोजीशनिंग नहीं दी गई है। एंड यहाँ पर आपको पियानो फिनिश देखने को मिल रहा होगा एंड ब्लैक कलर की ग्रिल आपको इसमें देखने को मिल जाती है। एंड ओवरऑल कुछ ऐसा आपको इसका फ्रंट लुक देखने को मिल रहा होगा। एंड गाइस, अब अगर इंजन स्पेक्स के बारे में बात की जाए तो इसमें आपको 1.5 लीटर का 3 सिलेंडर toyota का जो ओरिजिनल इंजन है वही इसमें देखने को मिल रहा होगा। एंड ऑल्सो आपको इसमें मोटर भी देखने को मिल रही होगी जो कि 79 बी एच पी की पावर निकाल कर देगी एंड 141 न्यूटन मीटर का टॉर्क। एंड अगर इंजन के बारे में बात की जाए तो वो आपको 91 बी एच पी की पावर निकाल कर दे रहा होगा एंड 122 न्यूटन मीटर का टॉर्क निकाल कर दे रहा होगा। एंड माइलेज के बारे में बात की जाए तो कंपनी इसका माइलेज 27.97 के एम पी एल क्लेम करती है। एंड गाइस, अब अगर टायर साइज के बारे में बात की जाए तो इसमें आपको 17 इंचेस के डायमंड कट अलॉय व्हील्स देखने को मिल रहे होंगे। एंड ऑल्सो अगर आप इसको टॉप मॉडल से कंपेयर करेंगे तो एग्जैक्ट सेम है। एंड ऑल्सो डिजाइन भी आपको दोनों ही कार्स में एग्जैक्ट सेम देखने को मिलता है, जैसा कि अभी आप देख सकते हैं। एंड now guys, अब अगर ओ आर वी एम के बारे में बात की जाए तो कुछ ऐसे आपको देखने को मिल रहे होंगे, बॉडी कलर्ड ही हैं, टर्न इंडिकेटर्स भी देखने को मिल जाएंगे। बट डिफरेंस is that इसके टॉप वेरिएंट वी हाइब्रिड से इसमें आपको 360 डिग्री कैमरा नहीं देखने को मिलता है, जैसे कि अब आप नीचे देख सकते हैं। बट अगर आप टॉप मॉडल में देखेंगे तो वहाँ पर आपको 360 डिग्री कैमरा की प्लेसमेंट देखने को मिल रही होगी। एंड ऑल्सो पडल लैम्प भी आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। एंड गाइस, अब अगर बात की जाए इसके रेयर लुक की तो ओवरऑल कुछ ऐसा आपको देखने को मिल रहा होगा। एंड गाइस, अब अगर बात की जाए स्टार्टिंग ऊपर से तो यहाँ पर आपको शार्क फिन एंटीना देखने को मिल जाएगा। एंड ऑल्सो यहाँ पर आपको रियर वाइपर प्लस डिफॉगर भी देखने को मिल जाएंगे। एंड अगर यहाँ पर देखेंगे तो रिवर्स पार्किंग कैमरा आपको अवेलेबल होगा एंड चार रिवर्स पार्किंग सेंसर्स आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। एंड गाइस, ओवरऑल कुछ ऐसा ही लुक आपको रियर लुक देखने को मिल रहा होगा toyota hyryder का। एंड I know आप में से काफ़ी सारे लोग कहीं ना कहीं से ग्रैंड विटारा से कंपेयर कर रहे होंगे, तो जो इसकी एलईडी टेल लाइट्स हैं वही डिफरेंस है, इसमें आपको टेल लाइट्स का फ़र्क देखने को मिल रहा होगा दोनों ही कार्स में। And that's it. And guys, अब अगर बात की जाए इसके बूट स्पेस के बारे में तो वो कहीं ना कहीं आपको कम होता हुआ दिख रहा होगा, क्योंकि स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड वाला वेरिएंट है, इसमें आपको मोटर्स एंड बैटरी इंस्टॉल्ड है उसकी वजह से। एंड यहाँ पर आप बूट लैम्प्स देख सकते हैं अवेलेबल है।
एंड ऑल्सो इसमें आपको 265 लीटर्स का बूट स्पेस देखने को मिल रहा होगा। Because of this motor installed, इसकी वजह से थोड़ा सा बूट स्पेस कॉम्प्रोमाइज़ हो चुका है, but I don't think so कि ये आपको ऐसा सच मेजर इशू क्रिएट करेगा। आराम से आप दो से तीन, तीन से चार बैग आराम से रख सकते हैं। एंड ऑल्सो जो सीट्स हैं वो भी सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट हो जाती हैं, तो उसमें भी कोई इशू नहीं होगा, आप उसे और एक्सटेंड कर सकते हैं। एंड ऑल्सो यहाँ पर आपको चार्जिंग सॉकेट भी अवेलेबल कराया गया है। एंड ओवरऑल कुछ ऐसा आपको इसका बूट स्पेस देखने को मिलने वाला है। एंड गाइस चलिए अब चलते हैं इसके इंटीरियर में। एंड सबसे पहले यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट सेंसर्स देखने को मिल जाएंगे दोनों ही साइड। एंड ऑल्सो गेट के बारे में बात की जाए तो यहाँ पर भी आपको सॉफ्ट टच प्रोवाइड कराया गया है as the top model. And also driver side ही बस ऑटो है, अप एंड डाउन है, बाकी सारी मैनुअल है। एंड ऑल्सो गाइस आपको इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्ट कर सकते हैं, फोल्ड भी कर सकते हैं ऑब्वियसली। एंड नीचे वाटर बॉटल होल्डर, एक लीटर की बोतल काफ़ी आराम से आ जाएगी। And also height adjustable seats इसमें भी आपको अवेलेबल होती हैं। एंड गाइस अब अगर इसके की के बारे में बात की जाए तो कुछ ऐसी आपको इसकी की देखने को मिल रही होगी, सिर्फ लॉक एंड अनलॉक का बटन ही दिया गया है, that's it. पीछे आप पियानो फिनिश देख सकते हैं, काफ़ी सिंपल सी की है यार, तो कुछ ऐसे देखने को मिलेगी। सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं कार को एंड सबसे पहले देख लेते हैं इसके इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर को। तो फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर आपको इसमें देखने को मिलता है। तो सब करेंटली आप देख सकते हैं सेम आपको इसके टॉप एंड वेरिएंट में भी ऐसा ही देखने को मिलेगा। लेफ्ट साइड में आपको सारी बैटरी से रिलेटेड इन्फो देखने को मिल जाएगी, राइट साइड में आपको जो इंजन के रिगार्डिंग इन्फो है वो देखने को मिल रही होगी। एंड गाइस अब अगर इसके स्टीयरिंग व्हील के बारे में बात की जाए तो यहाँ पर आपको सिंपल स्टीयरिंग व्हील देखने को मिलती है, वहीं टॉप एंड वेरिएंट में आपको लेदराइट स्टीयरिंग व्हील देखने को मिल जाता है। तो यही डिफरेंस है। यहाँ पर आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम के रिगार्डिंग कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं एंड राइट साइड में आपको क्रूज कंट्रोल के रिगार्डिंग कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं। एंड यहाँ पर आपको देख सकते हैं सिल्वर फिनिश दिया गया है, same as and top variant. And also अगर एडजस्टमेंट के बारे में बात की जाए तो टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों ही तरीके से आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं। एंड गाइस अब अगर राइट साइड में चलें तो यहाँ पर आपको स्टार्ट स्टॉप बटन देखने को मिल रहा होगा सिल्वर सराउंडिंग के साथ। एंड यहाँ पर एच यू डी डिस्प्ले का कंट्रोल्स देखने को मिल जाएंगे, but the missing thing is that कि यहाँ पर आपको थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा का कंट्रोल्स नहीं देखने को मिल रहे होंगे, क्योंकि इसमें नहीं देखने को मिलते हैं। टॉप एंड वेरिएंट में आपको देखने को मिल जाते हैं। कुछ ऐसा एसी वेंट्स देखने को मिल रहे होंगे सराउंडिंग में, आप देख सकते हैं पियानो फिनिश दिया गया है, काफ़ी सही लगते हैं, एज सच काफ़ी प्रीमियम सा ही फील देंगे आपको। अब अगर बात की जाए इसके इंफोटेनमेंट सिस्टम के बारे में तो इसमें आपको नाइन इंचेस का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिल जाता है with Android Auto, Apple CarPlay. And also इसमें आपको सिक्स स्पीकर्स देखने को मिल रहे होंगे। एंड गाइस जैसा कि मैंने ऑलरेडी बता रखा है कि इसमें आपको थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा नहीं देखने को मिलता है, जो कि इसके टॉप एंड वेरिएंट में देखने को मिल जाता है। एंड बात कीजिए इसमें आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल देखने को मिल रहा होगा। एंड ऑल्सो गाइस नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ट्रैक्शन ऑन एंड ऑफ का बटन भी देखने को मिल जाएगा। एंड वायरलेस चार्जिंग भी आपको इसमें देखने को मिल जाती है। एंड गाइस अगर बात की जाए ट्रांसमिशन के बारे में तो इसमें आपको सी वी टी ट्रांसमिशन देखने को मिल रहा होगा। एंड गाइस यहाँ पर आपको EV mode and also driving mode के बटन्स दिए गए हैं। एंड बाय गाइस बात की जाए इसके आर्मरेस्ट के बारे में जो कि स्लाइड हो जाता है। एंड बात की जाए इसके स्पेस के बारे में तो काफ़ी डीप सा स्पेस आपको इसमें देखने को मिल जाता है। एंड now guys अब अगर इसके ग्लव बॉक्स के बारे में बात की जाए तो अगर यहाँ पर आप स्पेस देखेंगे तो काफ़ी डिसेंट सा स्पेस ही है। एंड यहाँ पर भी सॉफ्ट टच दिया गया है। एंड ऑल्सो आपको एम्बिएंट लाइटिंग भी देखने को मिल जाती है इस कार में।
एंड ऑल्सो यहाँ पर आप सिल्वर फिनिश भी देख सकते हैं। तो ओवरऑल कुछ ऐसा ही आपको इसका डैशबोर्ड देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पर देखा जाए तो vanity mirror with the lights available कराया गया है, काफ़ी अच्छी बात है। एंड यहाँ पर आपको कैबिन लाइट्स देखने को मिल जाती हैं जो कि अगेन येलो कलर की ही हैं। एंड नीचे आपको पैनोरामिक सनरूफ के कंट्रोल्स देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर है sunglass holder. And also guys बात की जाए इसमें आपको ऑटोमेटिक I R V M देखने को मिल रहा होगा। एंड अगर ड्राइवर साइड देखें तो यहाँ पर भी आपको वैनिटी मिरर अवेलेबल किया गया है विद the light, जो कि अगेन काफ़ी सही बात है। एंड गाइस अब अगर इसके नीचे देखेंगे तो यहाँ पर आपको प्रॉपर डेड पैडल भी प्रोवाइड कराया गया है, तो आपको यहाँ पर भी कोई भी इशू नहीं होगा। एंड गाइस अब अगर एक और फीचर के बारे में बात की जाए जो कि इसमें मिसिंग इसके टॉप वेरिएंट में आपको देखने को मिल जाता है, जो कि है वेंटिलेटेड सीट्स। यस गाइस इसमें आपको वेंटिलेटेड सीट्स भी नहीं देखने को मिलती हैं। एंड गाइस देख सकते हैं आप प्रॉपर ड्राइवेबिलिटी के मामले में कोई भी दिक्कत नहीं है इस कार में। प्रॉपर आपको बोनेट का विजन आ जाता है, कैमरा मेरे एकदम आंखों के सामने है तो आपको क्लियरली विजन होगा, ट्रैफिक में काफ़ी आराम से ड्राइव कर सकते हैं। एंड गाइस चलिए अब चलते हैं इसके रियर साइड में एंड देखते हैं वहाँ पर कितना हमें इसमें स्पेस देखने को मिल जाता है। एंड now guys अब अगर इसके रियर साइड में बात की जाए तो यहाँ पर भी आपको प्रॉपर सॉफ्ट टच मटेरियल दिया गया है। एंड ऑल्सो यहाँ पर भी आपको पियानो फिनिश देखने को मिल जाता है जो कि अगेन काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम फील होता है। एंड यहाँ पर है water bottle holder. And guys अब अगर बात की जाए इस कार के स्पेस के बारे में तो जो आगे की सीट है वो मैंने एकदम पीछे कर रखी है जो कि जनरली नहीं होती है, बट फिर भी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा खासा लेग रूम मुझे देखने को मिल रहा है। तो लेग रूम में कोई भी इशू नहीं होगा आपको इस कार में। एंड ऑल्सो जो अंडर थाई सपोर्ट है भाई साहब वो भी काफ़ी बढ़िया आपको इसमें देखने को मिल जाता है, वो भी कोई इशू वाली बात नहीं है। बस जो बंदा बीच में बैठेगा उसे थोड़ा बहुत इशू हो सकता है क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा कर्व आपको देखने को मिल जाता है, बाकी अंडर थाई सपोर्ट में कोई भी इशू नहीं होगा। एंड गाइस अगर इसके हेडरूम के बारे में बात की जाए तो कहीं ना कहीं जिस बंदे की हाइट अब अब सिक्स फीट है वो इशू फेस कर सकता है, क्योंकि अभी आप देख सकते हैं मुझे इतना हेडरूम देखने को मिल रहा है, तो वो आप पर्सनली आपको चेक करना पड़ेगा। एंड ऑल्सो गाइस अगर रेयर साइड में देखेंगे आप तो जो तीनों ही हेडरेस्ट हैं वो एडजस्टेबल हमें देखने को मिल जाते हैं, काफ़ी बढ़िया वाली बात है। एंड ऑल्सो गाइस इसमें आपको आर्मरेस्ट भी देखने को मिल जाता है विद टू कप होल्डर्स, तो करंटली मैं उसे ओपन नहीं कर पा रहा हूँ, बाकी देखने को मिल जाता है। एंड ऑल्सो गाइस अगर बात की जाए यहाँ पर आपको रेयर एसी वेंट्स भी देखने को मिल जाते हैं। एंड नीचे दो चार्जिंग सॉकेट्स भी अवेलेबल कराए गए हैं, ये एक है टाइप सी एंड एक आपको यूएसबी देखने को मिल जाता है। यहाँ पर छोटा सा हम्प, वहीं थोड़ा सा इशू क्रिएट कर सकता है जो कि जो बंदा बीच में बैठेगा बाकी तीन लोग भी आराम से बैठ सकते हैं इस कार में। एंड ओवरऑल कुछ ऐसा लुक आपको देखने को मिलेगा। एंड ऑल्सो कैबिन लाइट के बारे में बात की जाए तो यहाँ पर भी रेयर साइड में अभी येलो कलर की ही दी गई है। एंड यहाँ पर है grab handle. And that's it guys, ये तो था हमारा walk around of Toyota Hyryder G hybrid. And guys अब अगर बात की जाए कंक्लूजन के बारे में कि जो इसका टॉप एंड वेरिएंट है जो कि लगभग इससे डेढ़ लाख रुपीस एक्स्ट्रा है, तो जो आप डेढ़ लाख रुपीस एक्स्ट्रा दे रही हैं उसमें क्या कुछ नया आपको देखने को मिल जाता है, क्या कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। तो सबसे पहले अगर आप we hybrid लेते हैं तो उसमें आपको लेदराइट सीट्स देखने को मिल रही होंगी, इसमें आपको फैब्रिक अपहोल्स्ट्री ही देखने को मिलती है। एंड ऑल्सो गाइस आपको इसमें लेदराइट स्टीयरिंग व्हील देखने को मिल रहा होगा। एंड ऑल्सो वेंटिलेटेड सीट्स भी उसमें एक्स्ट्रा देखने को मिल जाती हैं। उसमें आपको टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम भी देखने को मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको उसमें एक्स्ट्रा देखने को मिल रही होंगी। एंड क्या ये जस्टिफाइबल है डेढ़ लाख रुपीज़ एक्स्ट्रा देना, वो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं। And also guys Toyota Hyryder में आपको सेकंड बेस मॉडल में भी जो कि एस हाइब्रिड है उसमें भी आपको स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड देखने को मिल जाता है। तो अगर आपको उसके ऊपर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, क्योंकि मारुति के सेकंड बेस मॉडल में आपको स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड नहीं देखने को मिल रहा होगा। सो गाइस, अगर आपके लिए वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए एंड प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
सो गाइस।
वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।